देखिए, ये ऑरेंज कितने प्यारे और एकदम फ्रेश लग रहे हैं। ये प्यारे होने के साथ साथ ही बहुत ही गुणकारी भी हैं। आज हम इसी ऑरेंज से आपके साथ ऑरेंज जूस बनाने की एकदम सिंपल रेसिपी शेयर करने वाले हैं। आज हम आपके साथ दो तरीके से ऑरेंज जूस बनाने की रेसिपी शेयर करने वाले हैं। आपको जो तरीका इजी लगे आप उस तरीके से ऑरेंज जूस बनाइए। नमस्कार, nishamadhurima hindi recipes में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके साथ दो तरीके से ऑरेंज जूस बनाने की एकदम सिंपल रेसिपी शेयर करने वाले हैं।
अगर आपके हाथ से बना हुआ ऑरेंज का जूस कड़वा बनता है तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए। इस वीडियो में हम आपको ऑरेंज जूस बनाने का एकदम सही तरीका बताने वाले हैं। इस तरीके से बनाया हुआ ऑरेंज जूस कभी भी कड़वा नहीं बनता है, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। छोटे बच्चों को और बड़ों को ऑरेंज जूस कैसे पीना चाहिए, इसका सही तरीका हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए।
फ्रेंड्स, ऑरेंज जूस टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी बहुत होता है। इसमें vitamin A, vitamin C, vitamin E इत्यादि विटामिन्स होते हैं। इसी के साथ साथ ये हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, किडनी, पथरी इन रोगों से हमें बचाता है, हमारे पाचन तंत्र को सुधारता है, कैंसर जैसी भयानक बीमारी से भी हमें बचाता है। इसी के साथ साथ सर्दी ज़ुकाम होने पर अगर हम ऑरेंज का जूस पीते हैं तो सर्दी ज़ुकाम भी ठीक हो जाती है। इसमें विटामिन ए होने की वजह से ये हमारी आँखों की दृष्टि को भी बढ़ाता है। इसमें विटामिन बी सिक्स होता है जो कि हमारे हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है। इसी के साथ ऑरेंज जूस पीने से हमारा ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है, हमारा गुड कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है और बैड कोलेस्ट्रॉल कम होता है, हमारे स्किन को भी बहुत ग्लो करता है। इसी के साथ और भी कई बीमारियों से ऑरेंज जूस हमें बचाता है। तो चलिए स्वाद के सफ़र को आगे बढ़ाते हैं और बनाते हैं हमारी आज की रेसिपी। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ दस देसी ऑरेंज ले लिए हैं। इन्हें साफ पानी से धोकर रख लिया है। अभी हम इनका छिलका उतार लेंगे। ये जो ऑरेंज होते हैं ये देसी ऑरेंज है और यही ऑरेंज हमें खाना चाहिए। इसी ऑरेंज में सारे गुण पाए जाते हैं जो हमने आपको भी बताया है। हमने ये ऑरेंज इस तरह से छील लिया है। इसे हम एक बाउल में रख लेंगे। इसी तरह से फटाफट सारे ऑरेंज हम छील कर तैयार कर लेंगे। हमने फटाफट सारे ऑरेंज छील कर तैयार कर लिए हैं। अभी हम इन्हें पीसेस में डिवाइड कर लेंगे। इस तरह से ऑरेंज के पीसेस हम सेपरेट कर लेंगे। हमने यहाँ पांच ऑरेंज के पीसेस सेपरेट कर लिए हैं और पांच ऑरेंज हमने साइड में रखे हैं। जैसे कि हमने आपको बताया है कि हम दो तरीके से ऑरेंज का जूस बनाने वाले हैं। हम हमारे पहले तरीके से ऑरेंज का जूस बनाएंगे।
अभी हम हमारे पहले तरीके से ऑरेंज का जूस बनाएंगे। इसके लिए हमने ऑरेंज जूस बनाने का एक गैजेट ले लिया है। इसे हमने प्लेटफॉर्म पर फिक्स कर दिया है। इसमें ऑरेंज के पीसेस ऐड करेंगे और इसे धीरे-धीरे हम इस तरह से घुमाएंगे इस हैंडल को तो ये जूस इस ग्लास में आते जाएगा। हमने साइड में एक प्लेट रख दी है, इसमें जो वेस्टेज निकलेगा वो वेस्टेज इस प्लेट में गिरते जाएगा। देखिए इस तरह से हैंडल को घुमाने से ये जूस ग्लास में जा रहा है। बहुत ही फटाफट ऑरेंज का जूस निकल जाता है और ये वेस्टेज एक प्लेट में साइड में जमा हो जाता है। जितना फास्ट हम हैंडल को घुमाते हैं उतना फास्ट ये जूस निकल आता है। हमें फटाफट इसमें ऑरेंज के पीसेस फील करना होता है। देखिए फटाफट एक ग्लास भर के ऑरेंज का जूस रेडी हो चुका है। इसे हम अभी ऐसे ही सर्व करेंगे क्योंकि इसे हम छानने वाले नहीं हैं। इसमें बीजें ऑलरेडी सेपरेट हो चुकी हैं, लेकिन अगर आपको पसंद हो तो आप इसे छान कर भी यूज़ कर सकते हैं। एकदम प्योर और हेल्दी ऑरेंज का जूस बन के रेडी है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा काला नमक या फिर चीनी मिक्स करके भी ले सकते हैं। देखिए इस साइड में जो वेस्टेज निकलता है इसमें ये जो बीजें हैं वो साइड में निकल आती है, इसीलिए हमें इस जूस को छानने की भी आवश्यकता नहीं होती है। अगर आपके पास इस तरह से गैजेट नहीं है तो आप किस तरह से घर में जूस बना सकते हैं वो भी हम आपको बताने वाले हैं। अभी हमारे नेक्स्ट प्रोसेस से हम जूस बनाएंगे। इसके लिए हमने जो बचे हुए पांच ऑरेंज हैं उन्हें ले लिया है, उनके पीसेस भी हम सेपरेट कर लेंगे। हमने फटाफट सारे ऑरेंज के पीसेस सेपरेट कर लिए हैं। अभी हम इनमें से बीजे हटा देंगे। अगर हम बीज के साथ ही इन्हें पीसेंगे तो ऑरेंज का जूस कड़वा हो जाएगा, इसीलिए इनमें से बीज हटाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इस तरह से हम इसे खोलेंगे और इसमें से बीज हटा देंगे और इस संतरे के पीस को एक बाउल में रख देंगे। इसी तरह से फटाफट सारे संतरे के पीसेस में से बीज सेपरेट कर लेंगे। देखिए हमने फटाफट सारे संतरे के पीसेस में से बीज सेपरेट कर लिए हैं। अभी हम इन सारे संतरे के पीसेस को एक मिक्सी के जार में डालेंगे। मेरे पास ये जूसर वाला एक जार है, इसमें मैं ये सारे पीसेस डाल रही हूँ। अगर आपके पास ये जार ना हो तो आप सादे मिक्सी के जार में भी इसे डाल सकते हैं। अभी हम इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे थर्टी सेकेंड्स के लिए ब्लेंड कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे हमें पीसना नहीं है, सिर्फ हमें इसे ब्लेंड करना है। थर्टी सेकेंड्स ब्लेंड करने के बाद अभी हम इसका ढक्कन खोलेंगे। देखिए इस तरह से ये जूस बनकर रेडी हो गया है। इसे अभी हम एक छलनी से छान लेंगे। हमने एक बाउल लिया है, बाउल के ऊपर एक बड़ी सी छलनी रख दी है। इसमें ऑरेंज का जूस ऐड करेंगे और चम्मच की हेल्प से इसे अच्छे से छान लेंगे ताकि इसमें जो भी छिलके वगैरह या फिर कोई थ्रेड्स वगैरह हो वो साइड में निकल जाए। देखिए हमने सारा जूस अच्छे से छान लिया है। इसे अच्छे से हम प्रेस करेंगे ताकि सारा जूस बाउल में निकल आए। ऑरेंज जूस बनकर रेडी हो चुका है। अगर आप इसे हेल्दी रहने के लिए पीना चाहते हैं तो आप इसमें कुछ भी ना मिलाइए, इसे ऐसे ही पीजिए। और आप अगर इसे टेस्टी बनाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ी सी चीनी और थोड़ा सा काला नमक ऐड करके आप पी सकते हैं। अगर आप गर्मी के दिनों में ये जूस बना रहे हैं तो आप थोड़े आइस क्यूब्स ऐड करके भी इसे पी सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए ये जूस बना रहे हैं तो आपको विशेष सावधानी रखनी होगी। बच्चों को आप एकदम प्योर जूस मत पिलाइए, इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे डाइल्यूट करके ही बच्चों को पिलाइए। हमने इस जूस में कुछ भी ऐड नहीं किया है, इसे मैंने प्लेन ही रखा है क्योंकि हम हेल्दी जूस बना रहे हैं। हमने इस जूस को सर्विंग जार में निकाल लिया है। चलिए इसे फटाफट सर्व करते हैं। देखिए बहुत ही प्यारा ये जूस बना है और इसका नेचुरल ऑरेंज कलर भी आप देख पा रहे हैं, बहुत ही अच्छा कलर आया है। आप इस तरह से ऑरेंज जूस ज़रूर बनाकर देखिए। हमने आपको दो तरीके से ऑरेंज जूस बनाना सिखाया है। जो भी तरीका आपको इजी लगे आप उस तरीके से इसे बनाइए। चलिए मैं फटाफट ऑरेंज जूस को टेस्ट करके आपको बताती हूँ कि ये जूस कैसे बना है। वाह, बहुत ही औसम जूस बना है और कड़वा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। आप इस तरह से ऑरेंज जूस ज़रूर बनाकर देखिए और आपका ऑरेंज जूस कैसे बना है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। हमने आपके लिए इसी तरह से और भी हेल्दी रेसिपीज़ की वीडियो बनाकर अपलोड कर दी है। अगर आप इन सारी रेसिपीज़ को देखना चाहते हैं तो हम आपके लिए इन सारी रेसिपीज़ का लिंक ऊपर आई बटन में दे रहे हैं। यहाँ क्लिक करके आप इन सारी रेसिपीज़ को देख सकते हैं।
अगर आपको आज की हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इस यूज़फुल रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिए।
इसी तरह से स्वादिष्ट रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।
हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी ज़रूर दबा दीजिए। आप हमारे वीडियोस को हमारी वेबसाइट nishamadhurima dot com पर विजिट करके भी देख सकते हैं। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप हमारे Facebook page nishamadhurima recipes को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसका लिंक शेयर ज़रूर कीजिए। फेसबुक पेज का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।